सुनो, हम लोग स्टार्ट करते हैं पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। अभी तक Atomic Structure में हमने फोर Quantum Numbers डिस्कस कर लिए थे, मतलब हमने इलेक्ट्रॉन को प्रॉपर एड्रेस देना के लिए जो मेथड्स थे उनका हमने डिस्कशन कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, ये पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल ये कहता है कि अगर आप इलेक्ट्रॉन को एड्रेस दे रहे हो तो ऐसा मत करना कि किसी भी दो इलेक्ट्रॉन का एड्रेस कैसा हो जाए, सेम हो जाए, ऐसा मत करना, है ना। मतलब वो कहता है, और ऑब्वियस सी बात है अगर हम अपनी सोसाइटी को देखें तो इस पूरे कोटा में अगर आ, कोई भी दो घरों के एड्रेस कैसे हो गए, सेम हो गए, तो प्रॉब्लम होगा। तो कुछ भी होगा, भले आप जहाँ रहते हैं और आपके जस्ट दीवार से लगा हुआ है ना आपका जो दूसरा घर है, पड़ोसी है, ठीक है, नेबर है, उनका कुछ भी अगर कुछ नहीं डिफरेंट होगा तो एटलीस्ट हाउस नंबर तो डिफरेंट होगा ही होगा। बाकी सारी बातें सेम है, सारी लोकेलिटी सेम आएगी, लेकिन हाउस नंबर क्या होगा वो डिफरेंट आएगा। तो वैसा ही कुछ है कि कम से कम एक डिफरेंस तो दिखाई देगा। तो इनका कहना यह है कि in any atom, in in any atom, लिखिए आप इसमें, in any atom no two electrons should have should have all all four all four identical. In any atom no two electrons should have all four identical quantum numbers. ये इनका स्टेटमेंट था। In any atom no two electrons should have all four identical quantum numbers. एक एग्जाम्पल लेते हैं इसके लिए। एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ वन एस ऑर्बिटल का, वन एस सबसेल का। उसमें इलेक्ट्रॉन कितने रखते हैं आप, दो। तो दो इलेक्ट्रॉन मैंने एक ऊपर एक नीचे ऐसे लिख दिए। तो जो ऊपर वाला इलेक्ट्रॉन है स्पिन अप वाला, उसके लिए अगर मैं सभी Quantum Numbers लिखना चाहूँ तो एन कितना पुट करूँगा, वन, एल कितना पुट करूँगा, जीरो, एम कितना पुट करूँगा, जीरो, ठीक है, और एस कितना पुट करूँगा, प्लस हाफ पुट करूँगा। जब आपने लिख दिया है स्पिन अप तो आप प्लस हाफ ही लिखिए। जो डाउन वाला होगा वो क्या होगा, N equal to one, L equal to zero, M equal to zero और एस इक्वल टू क्या होगा, माइनस हाफ होगा। तो एटलीस्ट आपको क्या डिफरेंस समझ में आ रहा है, हाँ, स्पिन Quantum Number में तो कम से कम आपको डिफरेंस समझ में आ रहा है कि स्पिन Quantum Number जो है ना वो कितना हो जाएगा, वो माइनस हाफ हो जाएगा। एटलीस्ट स्पिन तो डिफरेंट होगा, एन सेम हो गया, एल सेम हो गया, एम सेम, एक बात तो, एक चीज़ तो डिफरेंस होगा जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, आपके और आपके नेबर में जो लोग रह, रहते हैं उनका एटलीस्ट हाउस नंबर तो सेम होगा, बाकी सारी चीज़ें तो सेम आ सकती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से उसने प्रूव किया। नाउ अगर हम पाउली की बात को मान लें, है ना, पाउली की बात स्टेटमेंट को अपन ने यहाँ जस्टिफाई किया कि हाँ सभी Quantum Number सेम नहीं होंगे, एटलीस्ट स्पिन तो डिफरेंट होगी। लेकिन अगर हम पाउली की बात को मान लें तो पाउली की बात को मान लेंगे तो हम लोग एक निष्कर्ष पे पहुंचेंगे, हम लोग एक रिजल्ट पे पहुंचेंगे कि एक, एक सबसेल में आप एक ऑर्बिटल में, एक बॉक्स में, है ना, जो आप बॉक्स बनाते हैं उस एक बॉक्स में दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रख सकते आप, है ना, अरे बात समझ में, ठीक है। तो यहीं से वो चाल, अ, स्टार्ट हुआ कि हम एक, एक, एक ऑर्बिटल में हम दो से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं रख सकते हैं। जैसे हमारे पास पी ऑर्बिटल है तो पी, पी सबसेल है तो हमारे पास उसमें तीन होती हैं, पी एक्स, पी वाई और पी जेड। तो in each box we can put only two electron, in each box we can put only two electron, we can not put more than two electron. अरे बात समझ में, तो इस तरीके से रहेगा। नाउ अगर हम, तो ये, ये हमारा क्या हुआ, ये एक तरह से रिजल्ट है कि we can not put more than two electron in any orbitals, है ना। नाउ अगर हम पाउली की बात को नहीं माने, है ना, तो हम एक तीसरा इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं। ऐसे ये वाला मैंने एक नया इलेक्ट्रॉन रख दिया ऐसे कर्ली टाइप का। तो अगर मैं कर्ली टाइप का इलेक्ट्रॉन रखूंगा, उसका मैं कहूँगा कि आप उसके Quantum Numbers लिखो, तो जब आप इस वाले क्वांटम नंबर इसको लिखोगे, इसके लिए लिखोगे क्वांटम नंबर यहाँ पर, तो एन की वैल्यू क्या लिखोगे, वन, एल की वैल्यू क्या लिखोगे, ज़ीरो, और एम की वैल्यू क्या लिखोगे, ज़ीरो। नाउ जब आप एस का वैल्यू लिखोगे तो एस के आपके पास दो ही वैल्यूज हैं। अगर आपने प्लस हाफ लिखा तो इसके और इसके बीच में कंफ्यूजन है, ठीक है। और अगर आप कहते हैं sir S equal to minus half लिख दो, तो इसके और इसके बीच में कंफ्यूजन है, ठीक है, इसलिए ऐसा काम नहीं होगा। हाँ, लेकिन अगर कोई कहता है कि नहीं, हम अगर मान लो कोई कंट्री है जो तीन स्पिन Quantum Number को पढ़ाता है, है ना, या वो आपको क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि वी कैन ट्री, लाओ चलो हमने थ्री Quantum Numbers ले लिए स्पिन वाले, कौन कौन से, एक मैंने लिया माइनस हाफ, एक लिया मैंने जीरो और एक लिया मैंने प्लस हाफ, ऐसे ले लिया। In that case we can put three electron in a orbital,
मतलब जितने स्पिन Quantum Number उतने इलेक्ट्रॉन।
उतने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, बिकॉज अब क्या, अब प्रॉब्लम नहीं है ना भाई, ना तो आपको प्लस हाफ रखना है ना माइनस, अब इन, इनकी जगह ये नहीं पुट करना है, ये पुट की जगह क्या पुट करोगे, एस इक्वल टू जीरो, तब तो कोई समस्या नहीं है। तो आपका जो Electronic Configuration चल रहा था one S two, two S two, two P six वाला, वो बेसिकली हो जाएगा one S two, one S three, two S three, two P nine, है ना, ऐसे मूव करना स्टार्ट हो जाएगा। और पता है जो Quantum Numbers था ना, वो कौन सा प्रिंसिपल Quantum Number, उसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने थे, टू एन स्क्वायर, वो थ्री एन स्क्वायर बन जाएगा। वहाँ पर ये जो टू है ना, वो बेसिकली यही वाला टू है, तब ना वो थ्री एन, एक, एक ऑर्बिटल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, थ्री एन स्क्वायर हो जाएंगे, है ना। आ रहा है बात समझ में? जैसे आप ऐसे समझो कि जो to N equal to to के लिए काम करते हैं, तो एन इक्वल टू टू के लिए टू एन स्क्वायर क्या फॉर्मूला बताता है, कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने आ सकते हैं, एट टू एन स्क्वायर से। और वो कैसे आएंगे, टू एस में दो आएंगे और टू पी में सिक्स आएंगे, ऐसे ना। अब हमारा फॉर्मूला मान लो हो गया थ्री एन स्क्वायर, तो क्या होगा, एन इक्वल टू पुट करो कितना आएगा, हाँ ट्वेल्व आ जाएगा। अब ये ट्वेल्व कैसे है, ट्वेल्व इलेक्ट्रॉन्स आएंगे मैक्सिमम, ये सुनो, ये कैसे आएगा, टू ऑर्बिटल कौन सा होगा, टू एस हो जाएगा, टू एस में थ्री इलेक्ट्रॉन आएंगे और टू पी में नाइन हो जाएंगे, तो नाइन प्लस थ्री कितने हो गए, ट्वेल्व, ठीक है। तो अगर आपके तीन स्पिन Quantum Number है तो क्या हो जाएगा, हाँ तो आप तीन इलेक्ट्रॉन रख पाओगे, लेकिन अभी हमारे पास कितने स्पिन Quantum Number है, दो ही हैं, तो आप इसको क्रॉस कर दीजिए कि भाई हम ऐसा नहीं करेंगे, ना ही हम ऐसा करेंगे, है ना, ये सबको क्रॉस हो गया। हम लोग क्या करेंगे, तो हमारा जो एक रिजल्ट आया, वो रिजल्ट क्या आया, हम लोग फाइनली किस रिजल्ट पे पहुंच गए, क्या रिजल्ट पे पहुंच गए कि we can not, we can not put more than two electron, we can not put more than two electron in any orbitals, we cannot put more than two electrons in any orbitals, ठीक है, हो गया। तो इस तरीके से हमारा पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल का ये वाला पार्ट खत्म हुआ। नाउ हमारा आता है एक डिस्कशन है किस पे, Hund's rule of maximum multiplicity पे, है ना, इसको नोट कीजिए, आगे बढ़ते हैं। तो अभी Hund's rule of maximum multiplicity एक मिनट रुक जाइए, हम लोग बात करते हैं जरा ऑफबाउ रूल की बात कर लेते हैं पहले, है ना, उसके बाद आएंगे उस पर, ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जो ऑफबाउ रूल होगा, ऑफबाउ जो है ना वो किसी का नाम नहीं है, है ना, ये एक जर्मन शब्द है, है ना, जर्मन भाषा का, जिसका मतलब है इंक्रीजिंग ऑर्डर, है ना, बढ़ता हुआ क्रम, है ना। तो इसका ऑफबाउ रूल का मतलब ये हुआ कि हम, और इन्होंने इसमें जो रूल बनाया गया इसका मतलब वो ये हुआ कि भाई ऑर्बिटल्स को उनकी एनर्जी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम लोग क्या करेंगे, फिलअप करेंगे, है ना। और जो लोअर एनर्जी के ऑर्बिटल्स हैं उनको पहले फिलअप कर लेंगे और जो हाई एनर्जी के ऑर्बिटल्स हैं उनको बाद में फिलअप करेंगे। ये इस ऑफबाउ रूल का मतलब था, एनर्जी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना, दैट कॉल ऑफबाउ रूल, है ना। ये हो गया, ऑफबाउ का मतलब ही यही था, ठीक है। नाउ डिस्कस ऑफबाउ रूल के लिए हम लोग बात करेंगे और इसमें लिखिए कि electrons are electrons are progressively electrons are progressively filled progressively filled into the into the orbitals into the orbitals in their in their increasing order of energy. ये रहेगा। Electrons are progressively filled into the orbitals in their increasing order of energy, that called Aufbau rule, है ना। तो इंक्रीजिंग ऑर्डर वाली बात कर लेते हैं, तो सिम, बहुत सिंपल हो गया फिर तो। ये हो गया, जैसे n इक्वल टू वन में कौन सा ऑर्बिटल है, वन एस है, इसको फिलअप कर दो। N इक्वल टू टू में क्या होगा, टू एस है और टू पी है, इनको फिलअप कर लो। फिर एन इक्वल टू थ्री में क्या होगा, थ्री एस होगा, थ्री पी होगा और थ्री डी होगा। एन इक्वल टू फोर में क्या होगा, फोर एस होगा, फोर पी होगा, फोर डी होगा और फोर एफ होगा, ऐसा कुछ है। तो ये जो सिचुएशन आपको दिखाई दे रही है बिल्कुल, जहाँ पे आपको थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी के एनर्जी लेवल एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, इक्वल दिखाई दे रहे हैं, four P, four S, four P, four D, four F का एनर्जी लेवल इक्वल दिखाई दे रहा है। ये सब सिचुएशन जो होती है वो एच एटम के केस में होती है, है ना। एच एटम में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक इलेक्ट्रॉन। तो सिंगल इलेक्ट्रॉन सिस्टम में तो कोई समस्या है नहीं, क्योंकि यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन आएगा, बस इतने ही होगा। फिर एन इक्वल टू वन से इलेक्ट्रॉन एन इक्वल टू टू में जा सकता है, टू में टू एस या टू पी में जा जाए, कहीं भी चला जाए। और वो यही रीजन था कि वो स्प्लिटिंग ऑफ लाइंस वाला रीजन मैं समझा चुका हूँ आपको यहाँ पर, ठीक है। इस तरीके से रहेगा। तो अगर देखा जाए तो कुछ लोग आर्बिट्री ये सोच सकते हैं कि पहले एन इक्वल टू वन भर दो, फिर टू भर दो, फिर थ्री भर दो, फिर फोर भर दो, ऐसे कंसिस्टेंटली फिलअप करते चले जाइए, इसमें क्या दिक्कत है। बट ऐसा हुआ नहीं, कंसिस्टेंटली ऑर्बिटल कंसिस्टेंटली ऑर्बिटल fill up होती नहीं है। रीजन बीइंग कि मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में क्या होगा, जैसे जैसे आप इलेक्ट्रॉन फिलअप करते जाओगे, यहाँ पे दो, फिर यहाँ दो, फिर यहाँ छः, फिर यहाँ दो, ठीक है, फिर यहाँ पे छः, तो इसमें क्या होगा, इनमें आपस में रिपल्सन हो जाएंगे, क्रिएट होना चालू हो जाते हैं। ये जो इलेक्ट्रॉन आप एग्जिस्ट दिख रहे हैं ना, इनमें क्या होगा, इनमें इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन होगा, ठीक है, जब आप कई सारे मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम की अगर बात करें तो you will feel electrostatic, uh, repulsion जब आप क्या करोगे, इलेक्ट्रॉन फिलअप, ज़्यादा इलेक्ट्रॉन फिलअप करोगे। उसकी वजह से क्या होगा, इस रिपल्सन की वजह से यहाँ की जो एनर्जी स्टेट्स हैं वो मॉडिफाई हो जाएंगे, है ना, एनर्जी स्टेट्स मॉडिफाई हो जाएंगे। अगर आपसे कोई कहता है कि एच एटम के, अगर एच एटम बोलता है, एच एटम में बोलता है थ्री एस और थ्री पी का एनर्जी लेवल कैसा होगा, इक्वल होगा, थ्री डी का भी इक्वल होगा, ये सब आपस में सारे इक्वल हैं, four S four P four D, बस डिफरेंस किस, हाँ थ्री एस और फोर एस बोलेगा तो एन का डिफरेंस है, इसलिए फोर एस की एनर्जी ज़्यादा आएगी एच एटम के केस में। लेकिन अगर आपसे कोई मल्टी इलेक्ट्रॉन सिस्टम में पूछता है तो थ्री एस और थ्री पी की सेम नहीं है, टू एस और टू पी की भी सेम नहीं है, क्योंकि वहाँ रिपल्सन एनर्जी स्टेट क्या हो जाते हैं, मॉडिफाई हो जाते हैं। अब इस मॉडिफिकेशन को कौन गवर्न करेगा कि कौन किसका एनर्जी बढ़ गया किसका घट गया। तो हमने क्या किया, हमने एक रूल बनाया और उस रूल का नाम था N plus L rule, N plus L rule ये नाम था, ठीक है। तो जो एन प्लस एल रूल होगा, क्लियर है, तो एन प्लस एल रूल की अगर हम बात करें तो एन प्लस एल रूल में ये देखा जाए तो इसमें अब कोई कहेगा सर आपने एन और एल क्या है, एन और एल प्रिंसिपल Quantum Number और सिमिलरली एजीम्यूथल Quantum Number है, ठीक है। तो प्रिंसिपल Quantum Number और एजीम्यूथल Quantum Number है, तो ये एन और एल है, ठीक है। तो प्रिंसिपल Quantum Number और एजीम्यूथल Quantum Number को ही क्यों यूज़ किया गया, क्योंकि ये दोनों Quantum Number इलेक्ट्रॉन की एनर्जी से रिलेटेड थे, लिखवाया मैंने, तो इन्हीं को यूज़ करोगे एनर्जी डिसाइड करने के लिए, है ना। तो इसका जो पहला स्टेटमेंट है वो ये है कि if any orbital, if any orbital, या हम लोग सबसेल की बात कर रहे हैं, if any subshell have, have lower value, lower value, lower value of n plus L, then it is having, then it is having lower energy, lower energy and, and filled first, lower energy and filled first, ठीक है, ये है ना। इसका एग्जाम्पल कौन सा ले सकते हैं हम लोग, इसके एग्जाम्पल में इसके एग्जाम्पल में हम लोग ले सकते हैं थ्री डी को और फोर एस को। थ्री डी के लिए एन का वैल्यू कितना है? थ्री, एल का वैल्यू कितना है? टू, ठीक है। तो एन प्लस एल का वैल्यू क्या हो जाएगा? फाइव। इसके लिए एन का वैल्यू कितना है? फोर, एल का वैल्यू कितना है? Zero. सो एन प्लस एल कितना हो जाएगा? फोर। सो किसके लिए एन प्लस एल का वैल्यू कम आया? फोर एस के लिए कम आया। तो आप क्या लिखोगे? Four S will be filled first, ठीक है। फोर एस जो है ना वो क्या होगा? पहले पहले भरा जाएगा, जबकि फोर एस किसका पार्ट है? एन इक्वल टू फोर का पार्ट है, और थ्री डी किसका पार्ट है? एन इक्वल टू थ्री का पार्ट है, ठीक है। जैसे आपका बिल्डिंग की बात करें तो ये फोर्थ फ्लोर पर है, ये थर्ड फ्लोर पर है, है ना। लेकिन इलेक्ट्रॉन क्या होगा या लोग रहने क्या होंगे? फोर्थ फ्लोर पे पहले आ गए, फोर्थ फ्लोर के फ्लैट में पहले आ गए, थर्ड फ्लोर का का जो फ्लोर था वो पूरा नहीं भर पाया। थर्ड फ्लोर में केवल थ्री एस और थ्री पी वाला सेक्शन ही भर पाया, थ्री डी बार में इलेक्ट्रॉन क्या हुआ नहीं आ पाए, फोर एस में रहने आ गए। उसका रीज़न है कि जब ये फिलिंग हो रही होगी तो थ्री डी की एनर्जी क्या हो गई होगी, इसकी एनर्जी बढ़ गई होगी, इसकी एनर्जी ये नीचे आ गया होगा, ये ऊपर चला गया होगा एनर्जी वाइज, इसलिए पहले इलेक्ट्रॉन इसमें आया उसके बाद उसमें आया। समझ आया? दूसरा, दूसरा जो ये होता है, ठीक है, वो क्या रहता है इसमें स्टेटमेंट कि कभी-कभी ऐसा भी आएगा कि एन प्लस एल की वैल्यू इक्वल भी आ सकती है। तो एन प्लस एल की वैल्यू अगर इक्वल आ गया तो फिर प्रिंसिपल Quantum Number डिसाइड करेगा, जिसका प्रिंसिपल Quantum Number कम होगा, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉन क्या होगा, वो पहले भरा जाएगा, ठीक है, इस तरीके से रहने वाला है। तो सेकंड में क्या होगा इसमें, सेकंड में आ, क्या होगा इसके लिए इलेक्ट्रॉन्स आर नाउ इसमें लिखिए कि if any subshell have, if any, if any two subshell, ऐसे लिखो ज़्यादा बेटर होगा, if any two subshell have, have equal value of n plus L, then equal value of n plus L, then the, then the orbital, then the orbital having then the orbital having lower value of lower value of n, n मतलब principal quantum number, have lower energy and filled first, and filled first, ये रहेगा। एक बार फिर से देख लो, if any two subshell have equal value of n plus l, then the orbital having lower value of n have lower energy and filled first. ठीक है, इसका एक एग्जाम्पल लिख लेते हैं। इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे हम लोग लिखें थ्री डी ऑर्बिटल का और फोर पी ऑर्बिटल का एग्जाम्पल, तो n इक्वल टू थ्री होगा, l इक्वल टू टू होगा, n इक्वल टू फोर होगा, l इक्वल टू वन होगा इसका। तो इसका n प्लस एल कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है, और इसका भी n प्लस एल कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है। लेकिन n किसका छोटा है, देखो जरा इनको देखो, थ्री डी का छोटा है, तो उसका एनर्जी हम क्या मानेंगे, कम मानेंगे, है ना। तो हम लोग क्या लिखेंगे कि three D will be filled first. ठीक है, तो थ्री डी जो है ना वो पहले भरी जाएगी। और लग रहा है ना सरप्राइजिंग कि भाई देखो फोर एस तो नीचे आ गया एनर्जी लेवल में, लेकिन जो, अ, मतलब थ्री डी फोर एस तो ऊपर चला गया एनर्जी में, तो फोर एस को पहले भरा, थ्री डी बाद में भरा, लेकिन वो फोर पी को पार नहीं कर पाया, है ना। आ रहा है बात समझ में? फोर पी की एनर्जी तो उससे ज़्यादा ही आएगी। क्लियर है ये बात समझ में आ रही है? तो ये वाला मैप समझ में आ गया किस तरीके से था सारा कुछ सबको, है ना। तो ये हो जाएगा। अब इस एन प्लस एल के भी नोट कर लो आप, मैं पूरा हटाऊंगा यहाँ बोर्ड से सारी चीज़ें, है ना, नोट करिए। तो एन प्लस एल के बेसिस पर हमने क्या किया, एक पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक इसी चीज़ को करते हुए हमने कि पूरा का पूरा एक Electronic Configuration डेवलप कर लिया। सभी ऑर्बिटल्स को उनकी एनर्जी लेवल के हिसाब से क्या कर लिया, अरेंज कर लिया एन प्लस एल की वैल्यू के हिसाब से। ठीक है, ये नोट हुआ है क्या?
सर पता नहीं।
ये इधर वाला नोट हो गया, ये हटा दूँ। ठीक है, तो मैं हटा रहा हूँ, आप तब तक ये नोट कर लीजिए। और हम लोग ज़रा इस पर एक मेमोरी मैप बनाते हैं। चलिए, तो now discuss about a memory map, है ना, हो गया।
इसमें क्या है, एन इक्वल टू वन में हमें पता है कि हमारे पास वन एस ऑर्बिटल होती है, so one s. N equal to two में we have two s, we have two p also. N equal to three में we have three s, we have three p and we have three d also. N equal to four में क्या होगा, we have four s, we have four p, we have four d, we have four f. N equal to five में क्या होगा, five s, five p, five d, five f. N equal to six में क्या होगा, अब आपको कम करना है, ज़्यादा नहीं बनाने, six s, six p, six d, काफ़ी है इतना, है ना। सिक्स एफ तक नहीं जाते हैं, कोई ज़रूरत ही नहीं है, पहुँचेंगे नहीं। एन इक्वल टू सेवन में क्या होगा, सेवन एस, सेवन पी तक ही काफ़ी है, डी में नहीं पहुंचना है अपने को। एन इक्वल टू एट में क्या होगा, only eight S is on काफ़ी है। तो आपको याद करने का तरीका क्या है कि वन टू दो बॉक्स, तीन बॉक्स, चार box, one two three four, four three two one, ठीक है, one two three four, four three two one, है ना। इस तरीके से आप याद कर सकते हो, है ना रवनीश, है ना। यहाँ पे वन बॉक्स, यहाँ पे दो बॉक्स, यहाँ पे तीन, यहाँ पे चार, फिर उसके बाद फोर थ्री टू वन, ऐसे जाओगे, है ना। यहाँ पे आप मुझे एन प्लस एल का वैल्यू बता सकते हैं कितना आ रहा है, वन आ रहा है। यहाँ पे एन प्लस एल का वैल्यू वन आ रहा है, यहाँ पे एन प्लस एल का वैल्यू टू आ रहा है, यहाँ पे एन प्लस एल का वैल्यू थ्री आ रहा है, यहाँ पर भी एन प्लस एल का वैल्यू कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है। तो दोनों ऑर्बिटल के लिए एन प्लस एल, इसके लिए भी थ्री आ रहा है, इसके लिए भी थ्री आ रहा है। पहले कौन फिलअप होगा, हाँ टू पी। जब दोनों बराबर होगा तो एन का वैल्यू इसका कम है, तो ये पहले आएगा। अब इन इसका और इसका एन प्लस एल क्या आ रहा है, दोनों का क्या आ रहा है, फोर आ रहा है, आ रहा है नहीं आ रहा है एन प्लस एल का वैल्यू, तो ये भी फोर आ रहा है, ये भी फोर आ रहा है, ठीक है। तो फिर ये, ये ऑब्वियस या तो एन इसका कम है तो ये पहले भरा जाएगा। हाँ, तो यहाँ पे क्या करोगे, ये भी एन प्लस एल कितना आ रहा है फाइव, ये भी कितना आ रहा है एन प्लस एल फाइव, ये भी कितना आ रहा है एन प्लस एल फाइव, ये भी कितना आ रहा है एन प्लस एल सिक्स, ये भी कितना आ रहा है सिक्स, यहाँ भी कितना आ रहा है सिक्स। और प्रिंसिपल Quantum Numbers जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे ऑर्डर आएगा। यहाँ पे क्या होगा, एन प्लस एल की वैल्यू सेवन आ रही है, ये सब में सेवन आ रही है, देख लो आप। और इन सब में क्या आ रही है, एन प्लस एल एट आ रहा है, क्लियर है? तो इस तरीके से रहेगा, है ना, यूँ आते हैं इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन सबसे पहले एन प्लस एल जिसमें सबसे कम होगा उसमें आएगा, सबसे पहले किसमें आएगा, वन एस में, फिर किसमें आएगा, टू एस में, फिर किसमें आएगा, टू पी में, फिर किसमें आएगा, थ्री एस में, फिर किसमें आएगा, थ्री पी में आएगा, फिर किसमें आएगा, फोर एस में आएगा, फिर किसमें आएगा, फिर वो थ्री डी में आएगा, फिर फोर पी में आएगा, उसके बाद फाइव एस में आएगा, और उसके बाद फोर डी में आएगा, five P, six S, four F, five D, five D के बाद six P, seven S,
Three S, three P, four S, three D, four P, five S, four D, five P, six S, four F, five D, six P, seven S, five F,
five F, six D, seven D, eight S.
six D, seven D, eight S,
यहाँ पे मैंने गलत लिखा हुआ है,
सेवन पी होगा ना?
यहाँ पे एट एस आएगा इस जगह पे, कहाँ पे,
Sir seven P.
P,
यहाँ पर भी सेवन पी आएगा, सॉरी गलत लिखा है, ठीक है, इसको चेंज कर लेना अपनी कॉपी में, यहाँ एट एस कर लेना, यहाँ पे सेवन, सेवन पी कर लेना, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैं चेंज कर दूँ ना, यहाँ पे भी सेवन पी कर देता हूँ।
seven.
तो वैसे तो धीमे धीमे आप करोगे ना तो याद हो जाएगा, और वैसे भी हमें डी ब्लॉक के एलिमेंट तक का याद होना चाहिए, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। और वो सपोर्ट आपको पीरियोडिक टेबल वगैरह से मिल जाता है, कोई समस्या नहीं, वो मिल जाएगा आपको, है ना। Electronic Configuration वाला पार्ट मोस्टली आप पीरियोडिक टेबल में जो पोजीशनिंग अगर आपको पता है तो वहाँ से आपको डिसाइड हो जाता है कहाँ पे क्या हो। थोड़े बहुत Electronic Configuration में एक्सेप्शन है, उनको याद कर लीजिए, बाकी सब ठीक है। तो वन एस इस तरीके से चलता जाएगा ना, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six. तो थ्री के बाद जो है ना बस चेंज होना चालू होता है, फिर, फिर एस आता है, फिर डी आता है, D P S, D P S चलता जाता है ऐसे, D P S, D P, देखो यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हो, यहाँ पे ये डी पी एस बना हुआ है, ये डी पी एस बना हुआ है, ठीक है, इस तरीके से। फोर एस के बाद फिर से डी पी एस आएगा, फिर डी पी एस आएगा, है ना, और इसके बाद एफ डी पी एस आ रहा है देखो, है ना, और इसके बाद एफ डी पी एस आ रहा है, ऐसे करके याद रख सकते हो भाई। इतना तो सबको याद रहता है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, यहाँ तक है। उसके बाद दो बार डी पी एस और दो बार एफ डी पी एस, ठीक है, एफ डी पी एस सब में क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, चार पाँच छः सात, पाँच छः सात आठ, यहाँ पे देखो तीन चार पाँच, चार पाँच छः, ठीक है। तो D P S, D P S लिख लो और प्रिंसिपल Quantum Number बढ़ाते जाओ, ठीक है। और वैसे का वैसा क्या करो, एफ डी पी एस रख लो, है ना, और एक एक करके प्रिंसिपल Quantum Number बढ़ाते जाओ। तो D P S, D P S दो बार और देन लास्ट में F D P S, F D P S, है ना। तो ये थोड़ा सा ट्रिक वाइज आप याद कर सकते हैं इस तरीके से। उसके बाद जो चैलेंज आया है ना, ये Electronic Configuration जब बिल्डअप हो गया, तो जैसे नाइट्रोजन जैसे एलिमेंट है ना, जैसे इनके पास इलेक्ट्रॉन कितना है, सेवन है, तो इनको जब हमने फिलअप करना स्टार्ट किया इलेक्ट्रॉन को सेवन को, तो हमने वन एस में दो इलेक्ट्रॉन रख लिए, टू एस में दो रख लिए, टू पी में हमने तीन रख लिए, ऐसा होगा। तो एस में हमने क्या रखा, दो इलेक्ट्रॉन रखा ऐसे करके, और पी में भी हमने दो इलेक्ट्रॉन रख ला, रख लिया, सॉरी एस में इसमें भी रख लिया। पी की जब बारी आई तो पी में हमने इलेक्ट्रॉन ऐसे रखा, तो लोगों ने ऑब्जेक्ट किया कि भाई ऐसे ही क्यों रखेंगे, है ना, हम ऐसे क्यों नहीं रख सकते, we can put like this also, एक इलेक्ट्रॉन नीचे कर दें, है ना, we can put like this also two P three में। तो out of all three configuration which is more correct, या कौन सा हमें लेना चाहिए, है ना, फर्स्ट वाला हम लोग लेते आए हैं अब तक, ठीक है। लेकिन ये रीज़न किसने दिया कि हमको फर्स्ट वाला ही लेना चाहिए, ये करेक्ट है, ये दोनों कैसे रॉन्ग है, ठीक है, ये दोनों रॉन्ग है, ये वाला करेक्ट है। तो ये, ये समझाया किसने, ये समझाया Hund's rule of maximum multiplicity, वहाँ पे आपको समझाया गया, ठीक है। तो आप इसे कंप्लीट करिए, मैं आपको वो समझाता हूँ Hund's rule of maximum multiplicity पे हम लोग पहुँचते हैं। ओके, नोट करो आप इसे।